प्रिया दर्शकों नमस्कार चल रहे कोविड में हमारे के मदे नजर आपसे अनुरोद किया जाता है कि कोविड उपयोगत व्यभार का पालना वश्य करें जैसे मास्क पहनना, नीमित रूप से हाद धोना, उचित छारी रिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीर भाड़ वाली जगों से बचना आईए सुनते हैं आज के मुखे समाचार अब समाचार विस्तार से श्री अतनु भौमिक ने 11 फरवरी 2022 को सेल राउरकेला स्पास सेंद्र आरेस्पी के निदेशक प्रभारी के रूप में पदभार ग्रहन किया है आरेस्पी में पदभार ग्रहन करने से पहले श्री भौमिक सेल बोकारो स्टील प्लांट के कारेपालक निदेशक संकारे थे श्री भौमिक एनाईटी पूर्वर्ती आर इसी राउरकेला से मेटलर्जी इंजिनरिंग में बीटेक की पढ़ाई पूरा करने के बाद 1988 में स्टील अथारिटी ओफ इंडिया लिमिटेड में नियुक्त हुए उनकी पहले नियुक्ती आरेस्पी के ब्लाच फरनेस विभाग में हुई थी जहां उन्होंने 29 वर्षों तक कारे किया विभिन पदों पर सेवा प्रदान करते हुए लौ उत्पादन की बारीकियों को सीखा और कड़ी मेहनत प्रतिबधता और समर्पन के बल पर पदानुक्रम लगातार पढ़ाते रहे उन्हें वर्ष 2016 में महाप्रबंधक जिसे बाद में मुख्य महाप्रबंधक के रूप में नामित किया गया के पद पर पदोननत किया गया इसके बाद दिसंबर 2018 में श्रीबहॉमिक ने सेवाक्षेत्र का कारेभाल समाला और उसके बाद मई 2019 में उन्हें RSP की परियोजनाओं का प्रमुक्ष बनाया गया अक्टूबर 2019 में कारेपालक निदेशक के पद पर पदोननती के साथ उन्हें बोकारो स्टील प्लांट में नियुक्त किया गया बोकारो में कारेपालक निदेशक ओपरेशन के रूप में अपने एक छोटे से कारेकाल के बाद श्री भौमिक ने फरवरी 2020 में कारेपालक निदेशक संकारे की जिम्मेदारी समहली अपने सम्रद अनुभव और विशेशक्यता के साथ श्री भौमिक ने बोकारों में एक सांस्क्रतिक परिवर्तन की शुरुवात की जिससे अधिक सामजस्य पूर्ण कारेवातावरन, मजबूत परिचालन अनुशासन के साथ-साथ उच्च उत्पादन, उत्पादक्ता और लाप्रत्ता हुई उलेकनी है कि दूसरी पीड़ी के स्चील मैन श्री अतनु भौमिक, स्वर्गिय श्री बीवीद भौमिक के सुपुत्र है जो वर्ष 1992 में RSP के सामगरी प्रबंधन विभाग से सेवा निर्वित्त हुए थे राउरकेला में जनमे और पढ़े बढ़े, श्री भौमिक ने इंजिनरिंग में डिग्री हासल करने से पहले राउरकेला के सैंट पॉल स्कूल से स्कूली शिक्षा ग्रहन की और राउरकेला सरकारी महाविद्याले से इंटरमीजिट की पढ़ाई पूरी की RSP की बागडोर सम्हालने के बाद श्री भॉमिक ने राउरकेला लोटने पर जिसे वे हमेशा अपना घर मानते रहे हैं अपार प्रशन्नता व्यक्त की है राउरकेला हमेशा मेरे दिल के बहुत करीब रहा है क्योंकि मैंने अपना बच्पन प्रारंभिक वर्ष अवसर दिया गया है सेल राउरकेला स्पाथ सेंद्र RSP के पार्शवांचल विकास संस्थान में 10 फरवरी 2022 को पार्शवांचल गामों और बस्तीक शेत्रों की 20 मैलाओं के लिए सिलाई का कौशल विकास प्रशिक्षन कारिक्रम प्रारंब हुआ है कारिक्रम का आयोजन RSP के CSR विभाग द्वारा, भुवनेश्वर स्थित, गैर सरकारी संस्था, ग्रामुत्थान और उशा के सयोग से किया जा रहा है कारिक्रम का उद्घाटन RSP के मुख्य महाप्रबंधक नगर प्रशासन एवं CSR श्री अजे नायक ने किया इस अफसर पर महाप्रबंधक CSR सुश्री मुन्मुन मित्रा, उप महाप्रबंधक CSR श्री दी प्रधान, ग्रामुत्थान के प्रतिनिधी श्री गुरु प्रसाद महंती, उशा के राज्य कारिक्रम प्रबंधक श्री विज्यानंद दास और CSR विभाग के अन्यादिकारी उपसित थे 20 लाभार्थियों में से 17 नुवा गाउं कुवार्मुंडा लाठी कटा और विस्रा जैसे पार्श्वांचल प्रखंड से हैं जबकि तीन महिलाएं और द्योगिक टाउन्शिप की विभिन बस्तियों से हैं 15 दिनों तक चलने वाले इस कारिक्रम के दौरान उन्ह प्रशिक्षण के लिए आवश्यक सामगरी RSP द्वारा दी जाएगी प्रशिक्षण पूरा होने के बाद एक वर्ष तक ग्राम उत्थान प्रशिक्षण आर्थियों का निरिक्षण करेगा ताकि कारिक्रम की स्थिर्ता सुनिष्चित की जा सके उलेखनी है कि के मशीन प्रदान की जाएगी और उन्हें अपने आसपास की लड़कियों और महिलाओं को सिलाए की कला और ज्यान सिखाने के लिए प्रोचसाहित किया जाएगा प्रशिक्षण कारिक्रम के संचालन की कुल लागत पांच लाख 25,000 रुपए है जिसे RSP द्वारा वहन किया जा रहा है आजादी का अमरित महुत्सो समारों के तहट सेल रावर किला इसपास सेंत्र उड़िशा के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने प्रतिश्चित व्यक्तियों पर समाचार की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है आज के व्यक्तितव हैं श्री अजीत केश्री अजीत केश्री रे 1922 में उडिशा के पुरी जिले के सकी गोपाल में जन में श्री अजीत केश्री रे का बहुत ही कम उम्र से कला की और जुकाव था एलीट दून कॉलेज से स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने 1940 में भारतिय चित्रकला के अग्रणी श्री नंदलाल बोस के सनरक्षन में ललित कला का अधियन करने के लिए शांतिनी केतन में प्रवेश लिया 1959 में लंदन में एंगलो फ्रेंच आर्ट सेंटर में लकडी की नकाशी और ग्राफिक कला में विशेशाग्यता हासिल करने के बाद वगर्मेंट कॉलेज ओफ आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स खली कोट में पेंटिंग में लेक्चिरर के रूप में शामिल हुए और इसके प्रिंसिपल के रूप में सेवानवित्त हुए उन्होंने अपने समकालिनों के साथ ओडीशियन चितरकला में आधनिक्ता की शुरुवात की उन्हें अपने काम दफलाइट के लिए आधनिक पेंटिंग के लिए पहला ललितकला अकैडमी पुरुसकार मिला देश में अपने समय के अग्रणी चितरकारों में से एक उन्होंने पिकासो और ब्रैक जैसे अपने अग्र दूतों से प्रेना लेते हुए अपनी खुद की क्यूबिस्म शैली की स्थापना की 2000 में सराज्य ललितकला पुरुसकार और पतिश्चित धर्मपत पुरुसकार के अलावा उन्हें वर्किंग आर्टिस्ट एसोसियेशन द्वारा स्थापित कला विभूशन की उपादी भी दी गई थी उनकी आत्मकथा पोर्ट्रेट और पेंटर कला और शिल्प केक शेतर में एक उत्कृष्ट क्रती मानी जाती है समय की रेत पर अपने अमिठ पत्चिन्नों को पीछे छोड़ते हुए 11 अक्टूबर 2012 को उनका निधन हो गया आज की हिंदी समचारों में इतना ही नमस्कार